जय मां Lakshmi. इस dhanteras पर जो भी व्यक्ति इस वीडियो को पूरे दिल से सुने और अपनी श्रद्धा के साथ इसे स्वीकार करे, मां Lakshmi उसकी सभी इच्छाएं पूरी करें और उसके जीवन को खुशियों से भर दें। भक्तों, dhanteras के इस पवित्र अवसर पर एक comment में जय मां Lakshmi अवश्य लिखें, ताकि मां Lakshmi आपके घर से कभी भी धन और समृद्धि को कम न होने दें। यह त्योहार केवल धन का ही नहीं, बल्कि घर की सुख, शांति और समृद्धि का प्रतीक भी है। मां Lakshmi के लिए एक छोटा सा लाइक जरूर बनता है। dhanteras का पर्व Diwali से दो दिन पहले मनाया जाता है और इस दिन खरीदारी का विशेष महत्व होता है। इस वर्ष 2024 में dhanteras का त्योहार 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा, जो मंगलवार का दिन है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर dhanteras आता है। इस दिन भगवान धन्वंतरी और मां Lakshmi की पूजा की जाती है, जिससे घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। भगवान कुबेर की पूजा भी इसी दिन की जाती है, ताकि जीवन में समृद्धि और सफलता बनी रहे। dhanteras की पूजा और खरीदारी के लिए शुभ मुहूर्त बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इस साल पूजा का मुहूर्त शाम छह बजकर इकतीस मिनट से शुरू होकर रात आठ बजकर एक मिनट तक रहेगा, यानी भक्तों के पास पूजा करने के लिए कुल एक घंटा बयालीस मिनट का समय होगा। इसके अलावा खरीदारी के लिए दो विशेष मुहूर्त बन रहे हैं। पहला मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक है और दूसरा शाम पांच बजकर एक मिनट से छह बजकर चार मिनट तक। इन समयों में की गई खरीदारी से घर में मां Lakshmi का वास होता है और भविष्य में जीवन में सुख समृद्धि बढ़ती है। अब बात करते हैं उन चीजों की जो dhanteras के दिन नहीं खरीदनी चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन लोहा खरीदने से बचना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि राहुकाल में की गई लोहे की खरीदारी घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश कराती है। यही कारण है कि इस दिन लोग सोना, चांदी, तांबा और पीतल जैसी शुभ धातुओं के बर्तन या आभूषण खरीदते हैं, जो घर में धन का आगमन कराते हैं। स्टील के बर्तन खरीदने से भी बचना चाहिए, क्योंकि स्टील को भी लोहे का एक रूप माना जाता है। dhanteras पर घर की साफ सफाई का भी विशेष महत्व है। घर को गंगा जल से पवित्र करना न भूलें, ताकि सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहे। घर में टूटे फूटे बर्तन, पुरानी खाट, कटा फटा कंघा और जाले हटाना बेहद जरूरी है, क्योंकि ये चीजें नकारात्मकता को आकर्षित करती हैं। फटे पुराने जूते चप्पल भी इस दिन घर से बाहर कर देने चाहिए, ताकि घर में सुख, शांति और समृद्धि का वास हो सके। dhanteras के दिन झाड़ू खरीदना बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन इसे दिवाली के दिन खरीदने से बचना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि dhanteras पर खरीदी गई झाड़ू से मां Lakshmi प्रसन्न होती हैं और घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। ध्यान रहे कि प्लास्टिक की झाड़ू खरीदने से बचें, क्योंकि इसे शुभ नहीं माना गया है। झाड़ू को प्रतीकात्मक रूप से गरीबी और दुर्भाग्य को दूर करने वाला माना गया है, इसीलिए इस पर विशेष ध्यान देना जरूरी है। dhanteras के दिन सरसों का तेल भी नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि यह शनि से जुड़ा हुआ है और इसे गलत समय पर खरीदने से शनि का अशुभ प्रभाव जीवन पर पड़ सकता है। तेल पहले से घर में ले आना एक बेहतर उपाय माना जाता है। इसी प्रकार काले कपड़े खरीदने और पहनने से भी बचना चाहिए, क्योंकि यह रंग अशुभता और नकारात्मकता का प्रतीक माना जाता है। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि dhanteras के दिन किसी को उधार देने या उधार लेने से भी बचना चाहिए। इस दिन किसी को चावल देना भी शुभ नहीं माना जाता, क्योंकि चावल को मां Lakshmi का प्रतीक माना गया है और इसे दान करने से घर की Lakshmi चली जाती है। घर में धनिया के बीज जरूर लाएं और उसे किसी मिट्टी के बर्तन में बो दें। ऐसा माना जाता है कि धनिया के बीज से उगने वाली हरियाली आपके जीवन में धन और समृद्धि लेकर आती है। dhanteras का पर्व केवल खरीदारी का नहीं, बल्कि अपनी नकारात्मक आदतों और पुराने विचारों को छोड़कर जीवन में नई शुरुआत का प्रतीक है। इस दिन घर की सफाई के साथ-साथ अपने मन की भी सफाई करें, ताकि मां Lakshmi की कृपा आप पर बनी रहे। यह त्योहार हमें यह सिखाता है कि सही समय पर किए गए छोटे-छोटे प्रयास भी हमारे जीवन में बड़ी खुशियां ला सकते हैं। तो भक्तों, इस dhanteras पर मां Lakshmi का स्वागत दिल से करें, उनके लिए प्रार्थना करें और अपने घर को साफ सुथरा और सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर बनाएं। जो भी व्यक्ति इस पर्व को श्रद्धा से मनाएगा और dhanteras की पूजा सच्चे मन से करेगा, उसके जीवन में कभी भी धन और सुख समृद्धि की कमी नहीं होगी। मां Lakshmi की कृपा से आपका घर खुशियों से भर जाए और आपका जीवन सफल हो। dhanteras के दिन कुछ विशेष परंपराओं और नियमों का पालन करना अत्यंत आवश्यक माना जाता है, ताकि जीवन में सुख समृद्धि बनी रहे और मां Lakshmi की कृपा प्राप्त हो सके। इस दिन अपने घर की किसी भी देवी देवता की मूर्ति या भगवान गणेश की प्रतिमा को किसी और को उपहार में देना शुभ नहीं माना जाता। ऐसा करने से घर में धन की हानि होने की आशंका रहती है और निर्धनता का सामना करना पड़ सकता है। dhanteras का महत्व इस बात में है कि भगवान इस दिन घर आते हैं और उनकी विदाई का विचार भी नहीं करना चाहिए। इसलिए किसी भी रूप में घर के भगवान की मूर्ति दूसरों को नहीं देनी चाहिए। dhanteras पर कुछ विशेष वस्तुएं घर लाने से भी बचना चाहिए, जैसे कांच, लोहे की चीजें, चाकू, छुरी या कोई भी धारदार वस्तु। ऐसी चीजों का घर में प्रवेश करना अत्यंत अशुभ माना गया है और ये घर की ऊर्जा को प्रभावित कर सकती है। इन वस्तुओं से जुड़े नकारात्मक प्रभावों के कारण dhanteras पर इन्हें खरीदने से बचना चाहिए। dhanteras के दिन उधार लेकर खरीदारी करने की भी मनाही है। कर्ज लेकर त्योहार मनाने से मां Lakshmi नाराज हो सकती हैं और घर में धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। कर्ज का बोझ न केवल आर्थिक समस्याएं लाता है, बल्कि मानसिक शांति को भी भंग कर सकता है। शास्त्रों के अनुसार मां Lakshmi वहां निवास करती हैं जहां संतोष और समृद्धि का वास हो, न कि उधार के बोझ से दबे घरों में। इस दिन खान-पान पर भी विशेष ध्यान देना जरूरी है। शास्त्रों के अनुसार dhanteras के दिन लहसुन, प्याज, मांस और शराब का सेवन वर्जित है, क्योंकि यह दिन पवित्रता और भक्ति का है। इस दिन भगवान को भोग लगाकर पूजा की जाती है और इस कारण सादा और सात्विक भोजन करना शुभ माना जाता है। गाली गलौज से भी दूर रहना चाहिए और खासकर महिलाओं का सम्मान करना चाहिए। ऐसा न करने से धीरे धीरे घर की समृद्धि में कमी आने लगती है और परेशानियों का आगमन होता है। धनतेरस पर धनिया बीज का उपयोग करना बेहद शुभ माना गया है। भोजन में धनिया के बीज का प्रयोग करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है और धन के आगमन के मार्ग खुलते हैं। साथ ही इस दिन गाय माता को हरा धनिया या हरा चारा खिलाने का विशेष महत्व है। ऐसा करने से मां Lakshmi प्रसन्न होती हैं और जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती। गाय की सेवा और पूजन करने से व्यक्ति को 33 करोड़ देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धनतेरस के दिन गाय माता के दर्शन करना भी अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। इस दिन गाय को रोटी या चारा खिलाकर उसके चरण स्पर्श करना पुण्यदायक होता है। कहा जाता है कि इस दिन गाय माता की सेवा से करोड़ों पुण्य फल मिलते हैं और जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता। इसी तरह अगर किसी व्यक्ति को इस दिन मंदिर के पास छिपकली दिख जाए तो इसे भी शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि छिपकली को मां Lakshmi का प्रतीक माना जाता है। धनतेरस के दिन उल्लू का दिखना भी विशेष शुभ संकेत होता है। उल्लू मां Lakshmi का वाहन है और इसे धन के आगमन का सूचक माना जाता है। अगर धनतेरस के दिन घर में उल्लू दिख जाए तो यह इस बात का संकेत है कि मां Lakshmi आपके घर में प्रवेश कर रही हैं। इसी तरह काली चींटियों का घर में आना और गोल घेरा बनाकर चलना भी शुभ माना जाता है। यह संकेत देता है कि धन की देवी आपके घर में आने वाली है। अगर इस दिन सपने में मां Lakshmi के दर्शन होते हैं तो इसे अत्यंत मंगलकारी संकेत माना जाता है। लेकिन इस प्रकार के सपने को किसी के साथ साझा नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह संकेत विशेष रूप से व्यक्तिगत होते हैं और इसे गुप्त रखने से ही इसका पूर्ण लाभ मिलता है। धनतेरस पर मोरपंख लाने का भी विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार मोरपंख भगवान कृष्ण को अत्यंत प्रिय है और इसे घर में रखने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। इस दिन मोरपंख को घर लाकर भगवान कृष्ण का ध्यान करना अत्यंत लाभकारी होता है और घर में यश, वैभव और समृद्धि का वास होता है। धनतेरस के दिन नारियल लाना भी शुभ माना जाता है। नारियल को शुभता का प्रतीक माना जाता है और इसे घर में लाने से मां Lakshmi प्रसन्न होती हैं। इस दिन की गई हर छोटी सेवा और पूजा का बड़ा फल मिलता है, इसलिए गाय माता की सेवा से लेकर मंदिर की सफाई तक हर कार्य में समर्पण रखना चाहिए। यदि आप इस धनतेरस पर मां Lakshmi को प्रसन्न करना चाहते हैं और अपने घर में सुख समृद्धि का वास देखना चाहते हैं तो नियमों का पालन करना जरूरी है। इस पवित्र अवसर पर अच्छे कर्म और विनम्रता से जीवन में शुभता को आमंत्रित किया जा सकता है।